नमस्कार दोस्तों, स्वागत और अभिनंदन है आपकी अपनी takshshilaacademyjodhpur के यूटयूब चैनल पर। दोस्तों अपन पढ़ रहे हैं Rajasthan Hicourt Group D के महत्वपूर्ण प्रश्नों के ऊपर एक प्रश्नमाला और उसी को ध्यान में रखते हुए पहला प्रश्न पढ़ते हैं। जल झूलनी एकादशी कब मनाई जाती है? चार ऑप्शन है आपके। पहला ऑप्शन है कार्तिक शुक्ल एकादशी, दूसरा है चैत्र कृष्ण एकादशी, तीसरा ऑप्शन है माघ कृष्ण एकादशी और चौथा है भाद्रपद शुक्ल एकादशी। दोस्तों पूछा है जल झूलनी एकादशी, और जल झूलनी एकादशी देखिए दोस्तों ये कब मनाई जाती है? जल झूलनी एकादशी ये मनाई जाती है, भाद्रपद आता है और भाद्रपद में शुक्ल पक्ष, भाद्रपद में शुक्ल पक्ष और शुक्ल पक्ष की क्या एकादशी, उसी को क्या कहा जाता है? जल झूलनी एकादशी कहा जाता है। इस दिन ठाकुर जी को क्या किया जाता है? नहलाया जाता है। ठीक है भाई, अब देखते हैं अगला सवाल, और अगला सवाल क्या है वो देखिए। लड़कियों द्वारा गाया जाने वाला सामूहिक गीत है। लड़कियों द्वारा गाया जाने वाला सामूहिक गीत जिसका नाम है घुड़ला किस क्षेत्र में गाया जाता है? यानी घुड़ला किस क्षेत्र में गाया जाता है? चार ऑप्शन है आपके सामने, पहला जयपुर है, दूसरा अलवर है, तीसरा जोधपुर है और चौथा भरतपुर है। दोस्तों सवाल पूछा है घुड़ला का, और घुड़ला कहाँ मनाया जाता है? ध्यान रखना दोस्तों, घुड़ला गीत है वो जोधपुर में गाया जाता है। कहाँ गाया जाता है? जोधपुर में। कभी पूछ ले घुड़ला महोत्सव, घुड़ला महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो ध्यान रखना दोस्तों ये घुड़ला महोत्सव है, ये भी जोधपुर में मनाया जाता है, ध्यान रखना। इसके अलावा अगला सवाल देखते हैं, और अगला सवाल कौन सा है वो देखिए। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? इस प्रश्न में आपको चार दे रखे हैं अंग, और इसके साथ चार अंगों में पहने जाने वाले आभूषण, उनको आप बताना है सही कौन सा है और गलत कौन सा है। पहला है सिर पर रकड़ी, कान में झोला है, दांत में चौंप और अंगुली में बेटी। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा वो होगा दांत। देखिए दांत होता है, उसके अंदर जो आभूषण होता है उसका नाम चूंप होता है, ना कि चौंप। तो चौंप कहाँ का आभूषण है? चौंप अलग अलग। अब बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल है बारात के स्वागत की रस्म को क्या कहा जाता है? यानी जब बारात जाती है उस समय जो स्वागत किया जाता है उसको क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन है, पहला है बडार, दूसरा है शामेला, तीसरा है गोना और चौथा है बदावना। दोस्तों ध्यान रखना, जब बारात का जब स्वागत होता है उसको शामेला कहा जाता है राजस्थानी भाषा में। ठीक है, बारात जाती है, वधु पक्ष द्वारा वर पक्ष का स्वागत किया जाता है सभी लोगों का, उसे शामेला कहा जाता है। अगला सवाल देखिए, निम्न में से असंगत छांटिए। तीन और चार ऑप्शन है, एक गलत है वो ढूंढना है अपने को। दही, दही आदि मतने की के लकड़ी की छोटी होती है रही, उसको झेरनी कहा जाता है। दूसरा है भोजन रखने की लकड़ी का बना पाटा बाजोट कहलाता है। तीसरा है साधु, साधुओं का भोजन करने का जो चौड़ा चपटा पात्र होता है उसे पातड़ा कहा जाता है। और चौथा है चूड़ियां बनाने व बेचने वाला कारीगर होता है वो लुहार होता है। दोस्तों हमारे घर में देखिए, आप लोगों को अगर देसी भाषा में बताऊं, दही आदि मतने के लिए हम झेरना या झेरनी प्रयोग में करते हैं, जो लकड़ी का प्रयोग में होता है, जिसे दही वगैरह अपन बनाते हैं, मक्खन वगैरह सब उसमें निकालते हैं, छाछ वगैरह तैयार होती है। तो इसका मतलब पहला ऑप्शन सही है। दूसरा है भोजन, जब अपन खाना खाते हैं, भोजन करते हैं, उस समय हमारी थाली होती है वो किसके ऊपर होती है? बाजोट के ऊपर होती है और वो किसका बना होता है? लकड़ी का एक पाटा होता है, उसका बन, उसका बना होता है। तीसरा ऑप्शन है साधुओं का जो भोजन करने का जो पात्र होता है वो एक थोड़ा चपटा होता है और उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है पातड़ा। चौथा ऑप्शन इसमें दिया है चूड़ियां बनाने व बेचने वाला कारीगर होता है, वो लोहार नहीं होता है, वो कहलाता है मणिहार। क्या कहलाता है? मणिहार कहलाता है। और मणिहार ही होता है वो चूड़ियां बनाने और बेचने का कार्य करता है। अगला सवाल क्या कहता है वो देखिए, किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध कलाकार था। किसकी शैली का? किशनगढ़ शैली का। ध्यान रखना दोस्तों, चार ऑप्शन है किशनगढ़ शैली से संबंधित। पहला है नागरीदास, दूसरा है रामलाल, तीसरा अली रजा और चौथा है वो है हसन। तो किशनगढ़ शैली का जो प्रसिद्ध कलाकार था उसका नाम था नागरीदास। ध्यान रखना दोस्तों, नागरीदास से संबंधित क्या सवाल पूछा जाता है कि नागरीदास किस शैली का कलाकार था? तो किशनगढ़ शैली का। ध्यान रखना, किस शैली का? हाँ, तो किशनगढ़ शैली का। अगला क्या है कि नागरीदास किशनगढ़ की शैली का तो था ही, इसके अलावा इसकी जो प्रसिद्ध जो चित्रकार था या प्रसिद्ध जो चित्र था कौन सा था? वो था बनी ठनी। क्या था भाई? बनी ठनी। और बनी ठनी का जो चित्र है उसको क्या कहा जाता है? तो बनी ठनी के चित्र को ध्यान रखना, हमारे यहाँ पर कहा जाता है भारत की मोनालिसा, भारत की मोनालिसा कहा जाता है इस बनी ठनी को। ठीक है भाई, अगला सवाल देखते हैं इसी के अंदर, बनी ठनी के अंदर ही कि नागरीदास किस शासक के दरबार में रहता था? तो ध्यान रखना, एक व्यक्ति थे जिनका नाम था सावंत सिंह, अजमेर के शासक थे ये, इनके दरबार में रहता था। कई बार ये सवाल पूछा जाता है कि बनी ठनी जो चित्र शैली है या बनी ठनी। अब देखिए अगला सवाल स्क्रीन पर लिखा हुआ है, महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र के उपनाम से प्रसिद्ध है। यानी महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र के रूप में कौन से व्यक्ति प्रसिद्ध है? चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है भोगीलाल पांड्या, दूसरा है जमुनालाल बजाज, तीसरा है माणिक्यलाल वर्मा और तीसरा है गोविंद गिरी और चौथा है माणिक्यलाल वर्मा। तो ध्यान रखना दोस्तों, गांधी की जी के पांचवें पुत्र कहा जाता है जमुनालाल बजाज को। किसको कहा जाता है? जमुनालाल बजाज। जमुनालाल बजाज को क्या कहा जाता है? महात्मा गांधी का पांचवा पुत्र। तो ठीक है, अगला सवाल देखते हैं इसी के साथ। अगला सवाल क्या है? मध्य अरावली क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताना है आपको। मध्य अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? चार ऑप्शन है। पहला है जरगा, दूसरा है बैराट, तीसरा है तारागढ़ और चौथा है अचलगढ़। दोस्तों मध्य अरावली की जो सबसे ऊंची चोटी है वो है तारागढ़ चोटी। और तारागढ़ कहाँ पर है? ये अजमेर में है। मध्य का मतलब है कि अरावली का बीच वाला हिस्सा, उसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? उसका नाम है तारागढ़। ठीक है भाई, अगला सवाल देखते हैं। सवाल है मौसर क्या है? चार ऑप्शन दिए हैं आपको। राजस्थान में लोग, राजस्थान में मृत्यु भोज की एक प्रथा है, जीवित रहते हुए मृत्यु भोज करने वाला है, विवाह पर दिया जाने वाला सामूहिक भोज है, या फिर मामा द्वारा भरे जाने वाले भोजन का नाम है। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा मौसर का मतलब होता है मृत्यु भोज। मौसर मतलब मृत्यु भोज।
ठीक है, अगला इसी के अंदर ध्यान रखना कि अगला सवाल देखेंगे क्या है। ताराबाद की ओढ़नी राजस्थान की किन स्त्रियों में प्रचलित है, लोकप्रिय वेशभूषा है? चार ऑप्शन है, पहला है राजपूत स्त्रियां, दूसरा है गुर्जर स्त्रियां, तीसरा है आदिवासी स्त्रियां और चौथा है जाट स्त्रियां। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा तारा भांत। दोस्तों ध्यान रखना ये तारा भांत है, मोर भांत है, इसके अलावा कैरी भात है, या फिर सवाल पूछ ले चुन्नड़ भात है। ये सभी जो ओढ़नियों के प्रकार है। दोस्तों जिन ओढ़नियों के पीछे भात लगता है, जिन चुनरियों के ऊपर भात लगता है, पीछे जो भात शब्द का प्रयोग होता है, इसका मतलब वो आदिवासी महिलाओं की ओढ़नियां हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये थे महत्वपूर्ण राजस्थान जो Hicourt Group D है उसके महत्वपूर्ण प्रश्न है। दोस्तों वीडियो को लगातार देखते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।